इन डिवाइसेस का नाम पहले मतलब अभी तक जो फर्स्ट बैच के डिवाइसेस थे उनमें नहीं आया है, तो ये चीज़ मैं पहले क्लियर कर दूं। Xiaomi के HyperOs 2.0 के फुल रिलीज प्लान मतलब सेकंड बैच की ऑफिशियल एलिजिबल डिवाइसेस की लिस्ट आ चुकी है सामने। अब आप लोग बोलोगे कि फिर से एलिजिबल डिवाइसेस की लिस्ट के बारे में बात कर रहे हो, कंटेंट नहीं है, बट भाई एक्चुअली बात यही है कि Xiaomi की तरफ से ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन आ रही हैं जो कि मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी है। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि लास्ट टाइम इन्फॉर्मेशन आई थी, दैट्स वाई मैंने वीडियो बनाई थी, और अभी जस्ट कल ये इन्फॉर्मेशन सामने आई है और इसके ऊपर मैंने डिटेल वेरिफिकेशन की है और ऑफिशियल सोर्सेज की तरह मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि इस बार कुछ और नए डिवाइसेस इंक्लूड किए गए हैं। टेक्निकली फुल एलिजिबल डिवाइसेस की लिस्ट तो नहीं, बट सेकंड बैच तक किन किन डिवाइसेस को मिलने वाला है अपडेट, इसकी ऑफिशियल कंफर्मेशन ग्लोबल डिवाइसेस के लिए कर दी गई है। तो आई होप आप लोग समझ चुके होंगे कि ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूँ, बट उससे पहले गाइस क्लियर कर दूं कि कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आई है सामने डिवाइसेस के रिगार्डिंग जो कि मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। बट अगर आप लोग चैनल पर फर्स्ट टाइम आए यार, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो ताकि फ्यूचर में भी आपको ऐसे कमाल की इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती रहे। सो HyperOs 2 की ऑफिशियल कंफर्मेशन यहाँ पे सेकंड बैच की लिस्ट के हिसाब से कंफर्मेशन कर दी गई है, जिसमें HyperOs 2.0 ग्लोबल में कौन कौन से डिवाइसेस के लिए हाल ही में और उसी के साथ नेक्स्ट बैच मतलब सेकंड बैच में कौन कौन से डिवाइसेस के लिए रिलीज किया जाएगा, इसकी कंफर्मेशन ऑफिशियली आ चुकी है और इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आपको डिटेल्स देखने को मिलती है Xiaomi HyperOs 2 new beginnings। तो नीचे आपको इसकी डिटेल्स देखने को मिल जाती है कि ग्लोबल में कौन कौन से फीचर्स होंगे, जो कि आप लोग खुद भी चेकआउट कर सकते हो। वैसे तो बेसिक डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल ही जाती है, बट हम लोग जाते हैं गाइस सबसे नीचे। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है रिलीज शेड्यूल, जहाँ पे आपको देखने को मिलता है कि फर्स्ट बैच नवंबर 2024 में अपडेट्स मिलने शुरू हो जाएंगे, जिसमें फोन आता है Xiaomi Mix Flip, Redmi Note 13 Plus 5G, Redmi Note 13 Pro 5G, Redmi Note 13 Pro, Redmi Note 13 5G, Redmi Note 13, Xiaomi 14, Xiaomi 13T Pro, Xiaomi 14 Ultra, Xiaomi 14T और Xiaomi 14T Pro। Xiaomi 14T के रिगार्डिंग ऑफिशियल कंफर्मेशन Xiaomi के ऑफिशियल चैनल पे भी कर दी गई है कि इसको HyperOs 2.0 मिलने वाला है। उसी के साथ पोको डिवाइसेस में किनको मिलेगा, Poco F6 Pro, Poco X6 Pro और Poco X6, Poco M6 Pro। Technically इनके जो पोको के 6 सीरीज है उन सभी को यहाँ HyperOs 2.0 का अपडेट देखने को मिलेगा नवंबर में। उसके नीचे आ जाते हैं टैबलेट्स। तो टैबलेट्स में सिर्फ एक डिवाइस है Xiaomi Pad 6s Pro 12.4 और जो स्मार्ट वॉचेस है उसमें आपको देखने को मिल रहा है Xiaomi Smart Band 9 Pro। अब ये तो गाइस डिवाइस होगी फर्स्ट बैच के बारे में। उसके नीचे ऑफिशियल कंफर्मेशन देखने को मिलती है अपडेट फॉर सेकंड सेट, मतलब सेकंड बैच की बात की जा रही है, जो कि एक्सपेक्टेशंस है दिसंबर में, और ये ऑफिशियल डेट यहाँ पे Xiaomi की वेबसाइट पे है, जो कि आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। इसमें आपको देखने को मिलता है फोन्स जिसमें बहुत सारे डिवाइसेस है, जिसमें Xiaomi 13 Ultra है, Xiaomi 13 Pro है, Xiaomi 13, Xiaomi 13T। इन डिवाइसेस का नाम पहले मतलब अभी तक जो फर्स्ट बैच के डिवाइसेस थे उनमें नहीं आया है, तो ये चीज़ मैं पहले क्लियर कर दूं। ये टेक्निकली फुल एलिजिबल डिवाइसेस की लिस्ट में था, बट यहाँ पे आपको सेकंड बैच के ऑफिशियल एलिजिबल डिवाइसेस की लिस्ट में ये देखने को मिल रहा है, जो कि काफी अच्छी चीज़ है। जहाँ पे आपको देखने को मिलता है Xiaomi 13T, Xiaomi 13 Lite, उसके बाद Xiaomi 12T Pro, Xiaomi 12 Pro, Xiaomi 12, M I eleven ultra, M I eleven, उसी के साथ Xiaomi 11 Lite NE five G जिनको सेकंड बैच मतलब दिसंबर में देखने को मिलेगा, Redmi K fifty i, Redmi thirteen, Redmi thirteen C, Redmi thirteen C five G, Redmi Note twelve Pro plus five G, Redmi Note twelve Pro five G, Redmi Note twelve, Redmi Note twelve basic five G, Redmi Note twelve S, Redmi twelve five G और Redmi 12। ये ऑफिशियल कंफर्म लिस्ट है। उसके बाद पोको डिवाइसेस की बात करें तो Poco F six, Poco M six, Poco F five Pro, Poco C पैंसठ, पोको सी पचहत्तर, उसी के साथ Poco X five Pro five G, Poco F five five G, Poco X four G T, Poco F four G T. उसके नीचे जो टैबलेट्स आपको देखने को मिलते हैं Xiaomi Pad 6, उसी के साथ Poco Pad और साथ में guys Redmi Pad Pro five G, Redmi Pad Pro और Redmi Pad 8.7G, Redmi Pad SE 8.74G, उसी के साथ Redmi Pad SE। उसी के साथ नीचे उन्होंने साफ साफ लिखा है कि फ्यूचर में ये जो लिस्ट है इसको चेंज किया जा सकता है अकॉर्डिंग टू द नीड. यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एडजस्ट एज अ नीड। तो ये चीज़ आप लोगों ने ध्यान रखनी है कि ऊपर और इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी, उसका जो ओपन सोर्स है वो Xiaomi विला की तरफ से आया है जो कि ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो इसके रिगार्डिंग यहाँ पे कंफर्मेशन हो जाती है कि इन इन डिवाइसेस को फर्स्ट बैच में और सेकंड बैच में ऑफिशियल Xiaomi के HyperOs 2.0 का अपडेट देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है और ओवरऑल इन डिवाइसेस की कंफर्मेशन यहाँ पे इंडिया के एलिजिबल डिवाइसेस लिस्ट में भी हो जाती है। तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। हाँ, बस टाइमलाइन चेंज हो जाएगी, मतलब जिस हिसाब से फर्स्ट बैच में डिवाइसेस ऐड है सेकंड बैच में है, सेम इसी पैटर्न में यहाँ पे अपडेट रोल आउट किए जाएंगे। बट जो टाइमलाइन होगी जो इंडिया की शुरू होगी जनवरी से लेके मार्च और मार्च से लेके आगे जून तक, बट यहाँ पे जो ग्लोबल के लिए टाइमलाइन शुरू हो रही है वो नवंबर दिसंबर, मतलब नवंबर में मिल जाएंगे, उसके बाद दिसंबर में रोल आउट किए जाएंगे। तो ये चीज़ काफ़ी हद तक प्री डिफाइन और हाल ही में अपकमिंग डेज में HyperOs 2.0 जैसी ग्लोबल में लॉन्च कर दिया जाएगा, उसके साथ अपडेट भी इसी पैटर्न में रोल आउट किए जाएंगे। और ये चीज़ इन्होंने ऑफिशियल अपनी वेबसाइट पर नोट कर दी है। तो अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई है गाइस तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। फ्यूचर में कोई भी चेंजेस आएंगे तो आपको वीडियो कंफर्म देखने को मिलेगी। तब तक के लिए गाइस थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।